Hello everyone, welcome to agriculture and GK. दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं अभिनय दीक्षित आज आप सभी लोगों से ICAR IARI Technician Exam Practice Set 3 के बारे में डिस्कस करूंगा। दोस्तों, अगर आपको हमारी प्रीवियस वीडियोस देखनी है तो आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें, वहां पर आपको हमारे प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी, वहां से आप हमारी प्रीवियस वीडियोस देख सकते हैं। वो वीडियोस आपको इस एग्ज़ाम को नि-, निकालने में, एग्ज़ाम में अच्छी रैंक लाने में काफ़ी हेल्प करेंगी। और दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए जुड़ रहे हो तो चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए, जिससे आपको डेली क्लासेस की अपडेट मिलती रहे। और दोस्तों, इस वीडियो को प्लीज़ अधिक से अधिक शेयर कर दिया करिए, अपने सभी व्हाट्सएप ग्रुप में अपने सभी दोस्तों को वीडियो को शेयर कर दिया करिए, वीडियो को लाइक कर दिया करिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। क्वेश्चन नंबर एक है आपका, Who was the first president of the United State? संयुक्त राज्य अमेरिका के पहले राष्ट्रपति कौन थे? तो दोस्तों आपके जो है अब्राहम लिंकन जो थे वो अमेरिका के पहले राष्ट्रपति थे। क्वेश्चन नंबर दो क्या है आपका, Name of the person who was also known as Deshbandhu. उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसे देशबंधु के नाम से भी जाना जाता था। तो इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी चितरंजन दास। चितरंजन दास को दोस्तों जो है देशबंधु के नाम से भी जो है जानते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, Which of the following personalities gave law of heredity? निम्नलिखित में से किस व्यक्तित्व ने आनुवंशिकता के नियम दिए हैं? इसका उत्तर आपका दोस्तों हो जाएगा option B Gregor Johann Mendel. दोस्तों, अगर आपको हमारी क्लासेस की अपडेट चाहिए और आपको इसकी तैयारी अच्छे से करनी है तो आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें, वहां पर आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप की लिंक मिल जाएगी, उस ग्रुप को आप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आपको डेली क्लासेस और नोट्स वगैरह प्रोवाइड किया जाता है। और दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर दिया करिए, जिससे हमें आपके लिए अच्छे से अच्छा कंटेंट लाने में हेल्प मिल सके, हम मोटिवेट हो सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Garam Pani sanctuary is located at. गरम पानी अभयारण्य स्थित है। दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी दीफू असम। जो दोस्तों आपका गर्म पानी सेंचुरी है ये आपकी दीफू में पड़ती है, जो कि आप असम राज्य में पड़ता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों आपका, who is known as the saint of gutters. Gutter के संत के रूप में किसे जाना जाता है? तो दोस्तों आपके जो है जो मदर टेरेसा हैं इनको जो है सेंट ऑफ गटर्स के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, for which of the following discipline the Nobel prize awarded. निम्नलिखित में से किस विषय के लिए नोबेल पुरस्कार प्रदान किया जाता है? तो इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा ऑल ऑफ द अबो। मतलब दोस्तों आपका जो है physics and chemistry, physiology and और मेडिसिन, लिटरेचर, पीस, इकोनॉमिक्स। भौतिकी और रसायन विज्ञान, फिजियोलॉजी या मेडिसिन, साहित्य, शांति और अर्थशास्त्र, इन सभी के लिए दोस्तों जो है नोबेल प्राइज प्रदान किया जाता है। और जो ये नोबेल प्राइज दोस्तों है ये जो है अल्फ्रेड नोबेल नाम के एक साइंटिस्ट थे जो कि आपके स्वीडन के थे। इन्होंने जो है डायनामाइट के आविष्कार किया था। डायनामाइट दोस्तों एक विस्फोटक था, तो इसी के कारण जो है नोबेल प्राइज स्टार्ट किए गए थे और नोबेल प्राइज हर साल दिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, Grand Central Terminal Park Avenue New York is the world's. Grand Central Terminal Park Avenue New York दुनिया का है। इसका उत्तर आपका दोस्तों हो जाएगा लार्जेस्ट रेलवे स्टेशन, सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन जो है दोस्तों दुनिया का ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, F F C stands for. F F C का मतलब है, तो इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा option B film finance corporation. F F C माने दोस्तों होता है film finance corporation. Next question क्या है, which of the following national parks is not listed in a UNESCO world heritage site. निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल में सूचीबद्ध नहीं है? इसका दोस्तों उत्तर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, कान्हा नेशनल पार्क जो है दोस्तों आपका ये यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज में नहीं लिस्टेड है। और दोस्तों जो आपका ये यूनेस्को है इसका दोस्तों मुख्यालय पड़ता है पेरिस में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, the capital of Uttarakhand is. Uttarakhand की राजधानी है। इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा देहरादून। देहरादून दोस्तों जो है उत्तराखंड की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, in which state has the largest area. निम्न किस राज्य का सर्वाधिक क्षेत्रफल है? इसका उत्तर आपका दोस्तों हो जाएगा राजस्थान। राजस्थान दोस्तों जो है एरिया के अकॉर्डिंग भारत का सबसे बड़ा राज्य है और दोस्तों जनसंख्या के अकॉर्डिंग उत्तर प्रदेश जो है भारत का सबसे बड़ा राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, Gita Govind is the famous creation of. Gita Govind किसकी प्रसिद्ध रचना है? तो इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी काली <clears throat> सॉरी जयदेव। जो दोस्तों आपकी गीत गोविंद है ये जयदेव की प्रसिद्ध रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Galileo was an Italian astronomer who, Galileo एक इतालवी खगोलशास्त्री थे जो, इसका उत्तर आपका दोस्तों हो जाएगा ऑल ऑफ the above. मतलब दोस्तों आपका जो है develop the telescope, discover four satellites of Jupiter, discover the movement of pendulum, produces a regular time measurement. Galileo एक इतालवी खगोलशास्त्री थे जो दूरबीन को विकसित किए थे, बृहस्पति के चार उपग्रहों की खोज की थी और गैलीलियो ने पाया कि पेंडुलम की गति नियमित समय माप उत्पन्न करती है। तो दोस्तों ये सभी उत्तर इसमें सही हो जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? When did the World Trade Organization comes into existence? विश्व व्यापार संगठन कब अस्तित्व में आया? इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी 1995 में। 1995 में दोस्तों जो है आपका वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन अस्तित्व में आया था। इसके पहले दोस्तों इसे जो है गाट बोलते थे, G A double T, general agreement on trade and tariffs. Next question क्या है आपका? Exposure to sunlight helps a person to improve his health because, सूर्य के प्रकाश के संपर्क में आने वाले व्यक्ति को अपने स्वास्थ्य में सुधार करने में मदद मिलती है क्योंकि, इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा D, the ultraviolet rays convert skin oil into vitamin D. पराबैंगनी किरणें त्वचा के तेल को विटामिन डी में परिवर्तित कर देती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों क्या है आपका? In which year did the cabinet mission arrived in India? Cabinet mission Bharat किस वर्ष आया था? इसका उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी 1946। 1946 में दोस्तों जो है आपका कैबिनेट मिशन भारत आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Golf player Vijay Singh belongs to which country? Golf खिलाड़ी विजय सिंह किस देश के हैं? इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी फिजी। दोस्तों जो है फिजी में भी जो है इंडियन मूल के लोग रहते हैं और दोस्तों ये विजय सिंह है ये जो है भारत के नहीं दोस्तों ये फिजी के हैं, ये आपको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Panchayati Raj belong to, Panchayati Raj से संबंधित है। इसका उत्तर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा दोस्तों, स्टेट लिस्ट, राज्य सूची जो है पंचायती राज से संबंधित है। नेक्स्ट क्या है? Which state has the longest largest population, किस राज्य की जनसंख्या सबसे अधिक है? तो दोस्तों इसका उत्तर आपका उत्तर प्रदेश हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है? Whose creation has Harshacharita and Kadambari, Harshacharita और कादम्बरी किसकी रचनाएं हैं? इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा बाणभट्ट। बाणभट्ट की दोस्तों ये रचनाएं हैं। ये भी दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्या है? Gulf Cooperation Council was originally formed by, खाड़ी सहयोग परिषद का गठन मूल रूप से किसके द्वारा किया गया था? इसका दोस्तों उत्तर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia, United Arab Emirates, इनके द्वारा दोस्तों जो है गल्फ कॉरपोरेशन काउंसिल का गठन किया गया था। नेक्स्ट क्या है दोस्तों? When was the when was the war of American independence, अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ था? ये दोस्तों आपका जो है सेवनटीन सेवेंटी सिक्स में हुआ था, सत्रह सौ छिहत्तर में दोस्तों ये हुआ था आपका। नेक्स्ट क्या है? Plant exhale which get gas at night, पौधे रात्र में कौन सी गैस छोड़ते हैं? तो इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, कार्बन डाइऑक्साइड। पौधे दोस्तों रात्र में जो है कार्बन डाइऑक्साइड गैस छोड़ते हैं। नेक्स्ट क्या है आपका? Which country has received maximum Nobel prizes after its institution, किस देश को अपनी संस्था के बाद सर्वाधिक नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुए हैं? इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा United State of America. Next क्या है? First country who issued paper currency notes in the world, विश्व का पहला देश जिसने कागजी मुद्रा जारी किए थे। तो इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा चाइना। जो दोस्तों आपका चीन है, इसने जो है सबसे पहले कागजी मुद्रा के नोट जारी किए थे। नेक्स्ट क्या है? Which one is the biggest fresh water lake area wise in the world, विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील क्षेत्रफल के अनुसार कौन सी है दोस्तों? तो वो आपकी जो है ऑप्शन डी हो जाएगा इसमें। ये दोस्तों आपकी जो है सुपीरियर दोस्तों जो झील है आपकी लेक सुपीरियर, ये जो है वर्ल्ड की biggest fresh water area wise lake है। नेक्स्ट क्या है आपका? Pentagon is the military headquarter of, Pentagon किस सैन्य मुख्यालय है? किसका सैन्य मुख्यालय है? तो ये दोस्तों आपका जो है, जो यूएसए है, जो आपका अमेरिका है, United United States of America, इसका दोस्तों जो है सैन्य मुख्यालय है। आगे बढ़ते हैं। For Olympics and world tournaments the basketball court has dimensions. Olympic और विश्व टूर्नामेंट के लिए बास्केटबॉल कोर्ट के आयाम हैं। इसका उत्तर आपका दोस्तों ऑप्शन बी हो जाएगा, 28 metre into 15 metre. Next क्या है आपका? In which city of in which city the India's first ever national police museum will be established. Bharat का पहला राष्ट्रीय पुलिस संग्रहालय किस शहर में स्थापित किया जाएगा? तो यह दोस्तों आपका जो है दिल्ली में स्थापित किया जाएगा। जो आपका दोस्तों दिल्ली है वहाँ पर इसकी स्थापना की जाएगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्या है? The winners of which game are honoured? Federation Cup, World Cup, Elwin International Trophy, Challenge Cup. किस खेल के विजेताओं को सम्मानित किया जाता है? फेडरेशन कप से, विश्व कप से, एल्विन इंटरनेशनल ट्रॉफी से, चैलेंज कप से। तो दोस्तों जो ये ट्रॉफियाँ हैं ये सभी जो दोस्तों जो है आपकी वॉलीबॉल खेल से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्या है आपका? Which of the following is the world's largest and deepest ocean. विश्व का सबसे बड़ा और गहरा महासागर कौन सा है? तो वो दोस्तों आपका जो है पैसिफिक या दोस्तों आपका प्रशांत महासागर है। नेक्स्ट क्या है आपका? World Red Cross and Red Crescent Day are celebrated every year. विश्व रेड क्रॉस और रेड क्रिसेंट दिवस हर साल मनाया जाता है। इसको दोस्तों आपका जो है 8 मई को हर साल मनाते हैं, 8 मई को इसको मनाते हैं। नेक्स्ट क्या है? The literacy rate of India is. Bharat की साक्षरता दर है। तो इसका दोस्तों उत्तर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, 65.38। ये दोस्तों डाटा जो है चेंज भी हो सकता है, तो इस क्वेश्चन को आप जो है इतना सही ना मानिएगा, इस क्वेश्चन को आप चेक कर लीजिएगा, इसमें थोड़ा मुझे डाउट है। नेक्स्ट क्या है आपका? In which state is the Elephants Falls located. Elephants Fall किस राज्य में स्थित हैं? इसका दोस्तों उत्तर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, मेघालय। दोस्तों मेघालय में आपका जो है एलिफेंट्स फॉल पड़ते हैं। नेक्स्ट क्या है आपका? Which Indian state has the least literacy rate. किस भारतीय राज्य की साक्षरता दर सबसे कम है? तो जो आपका दोस्तों बिहार है, इसकी जो है लिटरेसी रेट सबसे कम है, और दोस्तों जो आपका केरला है इसकी सबसे अधिक है।
नेक्स्ट क्या है, which of the following instrument is the use to measure soil water tension. मृदा जल तनाव को मापने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों इसके लिए आपका जो है साइकोमीटर सॉरी टेंसियोमीटर दोस्तों होता है, इसका उपयोग करते हैं। टेंसियोमीटर दोस्तों जो है मृदा जल तनाव या सॉइल वाटर टेंशन को नापता है। नेक्स्ट क्या है, when was SAARC formed. SAARC का संगठन कब हुआ था दोस्तों? तो सार्क की जो है जो संगठन हुआ था वो आपका जो है 1985 में हुआ था। ये दोस्तों सार्क जो है ये जो है दक्षिण एशियाई देशों का एक समूह है। नेक्स्ट क्या है, which of the following is not a member of European Union. निम्नलिखित में से कौन सा यूरोपीय संघ का सदस्य नहीं है? तो इसका उत्तर आपका दोस्तों ऑप्शन सी हो जाएगा, नॉर्वे। नॉर्वे जो दोस्तों है आपका ये यूरोपियन यूनियन का मेंबर नहीं है। नेक्स्ट क्या है, friction can be reduced by changing from. घर्षण को से बदलकर कम किया जा सकता है। तो घर्षण को दोस्तों जो है आपका स्लाइडिंग टू रोलिंग, रोलिंग के लिए स्लाइडिंग में दोस्तों इसको बदल करके घर्षण को कम कर सकते हैं। नेक्स्ट क्या है, India's largest petrochemical complex is located at. Bharat का सबसे बड़ा पेट्रोकेमिकल परिसर कहाँ स्थित है? ये दोस्तों आपका जो है गुजरात में स्थित है। नेक्स्ट क्या है आपका, film and television institute of India located at. Bharat का फिल्म और टीवी संस्थान स्थित है। दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है, इसको आपको रट लेना है। पूरे महाराष्ट्र में दोस्तों जो है आपका film and television institute of India पड़ता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों वीडियो को अपने सभी दोस्तों के पास सभी व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दिया करिए प्लीज़। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, who won the Nobel prize for literature in 1913। 1913 में साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसे किसने जीता? तो जो दोस्तों आपके जो है रविंद्रनाथ टैगोर हैं, इनको दोस्तों जो है 1913 में साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। और <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, where is Dudhsagar waterfall is located in India. Bharat में दूधसागर जलप्रपात कहाँ है? तो ये आपका दोस्तों जो है at the border of the Indian state of Goa and Karnataka. भारतीय राज्य गोवा और कर्नाटका की सीमा पर दोस्तों आपका जो है दूध सागर जलप्रपात, दूध सागर वाटरफॉल पड़ता है पड़ता है। नेक्स्ट क्या है? What is the height of Siachen glacier in the eastern Karakoram range in the Himalayan mountains? Himalaya पर्वत में पूर्वी काराकोरम श्रेणी में सियाचिन ग्लेशियर की ऊंचाई कितनी है? तो इसका उत्तर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों। इसकी दोस्तों ऊंचाई चौंतीस सौ मीटर है, सॉरी चौवन सौ metre, five hundred five thousand four hundred metre दोस्तों इसकी ऊंचाई है, चौवन सौ मीटर। नेक्स्ट क्या है आपका? गुरु गोबिंद सिंह वास, गुरु गोबिंद सिंह जी थे ये दोस्तों जो है आपके ऑल ऑफ the above, मतलब दोस्तों आपका the tenth guru of Sikhs, founder of Khalsa and inner council of Sikhs in nineteen sixteen ninety nine, author of Dasam Granth. Guru Gobind Singh ji सिखों के दसवें गुरु थे, खालसा पंथ के संस्थापक थे, सिखों के आंतरिक परिषद उन्नीस सौ निन्यानवे में, सॉरी सोलह सौ निन्यानवे में, और दसम ग्रंथ के लेखक थे दोस्तों गुरु गोबिंद सिंह जी। नेक्स्ट क्या है? Which space agency sends one zero four satellite in a single mission in two thousand seventeen? कौन सी अंतरिक्ष एजेंसी ने 2017 में एक ही मिशन में 104 उपग्रह भेजे थे? तो इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा इसरो। दोस्तों उस टाइम पे इसरो के नाम ये रिकॉर्ड था। और दोस्तों उसके बाद में 2020 में दोस्तों 2020-21 में जो है दोस्तों आपका जो अमेरिकन स्पेस एजेंसी है स्पेस एक्स, जो कि दोस्तों इलॉन मस्क की एजेंसी है, इन्होंने जो है इस रिकॉर्ड को तोड़ दिया था। आगे बढ़ते हैं। When did Germany sign a ceasefire treaty when world war first ended? प्रथम विश्व युद्ध समाप्त होने पर जर्मनी ने युद्ध विराम संधि पर हस्ताक्षर कब किया था? तो वो दोस्तों आपका नवंबर 11 1918 में किया था। 11 नवंबर 1918 में दोस्तों इन्होंने जो है साइन किया था, हस्ताक्षर किया था। नेक्स्ट क्या है? Who among the following received the Bharat Ratna award before becoming the president of India? Bharat के राष्ट्रपति बनने के बाद निम्नलिखित में से किसे भारत रत्न पुरस्कार दिया गया था? तो इसका उत्तर आपका ऑप्शन सी दोस्तों हो जाएगा, डॉक्टर जाकिर हुसैन जी को दोस्तों दिया गया था। नेक्स्ट क्या है? When cycling federation of India was established? Bharat में साइकिल महासंघ की स्थापना कब की गई थी? तो ये आपकी दोस्तों जो है आपका 1946 में की गई थी। नेक्स्ट क्या है? During world war second when did Germany attack France? द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जर्मनी ने फ्रांस पर कब हमला किया था?
तो 1940 में दोस्तों जो है 1940 में जो है हमला किया था। नेक्स्ट क्या है? The first cricket club of India was established. Bharat का पहला क्रिकेट क्लब क्लब कब स्थापित किया गया था? तो ये दोस्तों आपका नाइन सेवनटीन नाइन्टी टू, सत्रह सौ बानबे में कलकत्ता में दोस्तों जो है ये इस्टेब्लिश किया गया था। नेक्स्ट क्या है? Which mountain range is also known as roof of the world. विश्व किस पर्वत श्रृंखला को विश्व की छत के रूप में जाना जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा पामिर तिब्बत। नेक्स्ट क्या है? When India national football team was establish. Bharat की राष्ट्रीय फुटबॉल टीम की स्थापना कब हुई थी? तो ये दोस्तों आपकी 1937 में हुई थी, 1937 में हुई थी। नेक्स्ट क्या है? ओजोन लेयर्स प्रोहिबिट्स, ओजोन परत प्रतिबंधित करती है। ये दोस्तों आपकी जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन होता है, पराबैंगनी किरणें होती है, इनको दोस्तों प्रतिबंधित करती है, इनको रोकती है। नेक्स्ट क्या है? The planet near to the earth is, पृथ्वी के निकट का ग्रह है। तो इसका उत्तर आपका ऑप्शन सी दोस्तों हो जाएगा। जो दोस्तों आपका जो है वीनस है, जो आपका दोस्तों शुक्र है, ये दोस्तों पृथ्वी के निकट का ग्रह है। नेक्स्ट क्या है? Hepatitis and jaundice are disease of. Hepatitis और पीलिया किसके रोग हैं? ये आपके दोस्तों जो है लीवर के रोग हैं, रोग हैं। नेक्स्ट क्या है? Who is called the father of English poetry. अंग्रेजी कविता का जनक किसे कहा जाता है? तो वो दोस्तों आपका जो है जो चौसर थे, ऑप्शन डी चौसर को दोस्तों जो है फादर ऑफ इंग्लिश पोएट्री बोलते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप भी याद रखिएगा, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ जाता है कभी-कभी। नेक्स्ट क्या है? Who is the founder of Wikipedia. Wikipedia के संस्थापक कौन है? तो इसका दोस्तों आपका उत्तर हो जाएगा option A Jimmy Wales. Jimmy Wales दोस्तों जो है विकीपीडिया के फाउंडर हैं। नेक्स्ट क्या है? Which gas was used for first time in world war first. प्रथम विश्व युद्ध में पहली बार किस गैस का प्रयोग किया गया था? तो इसका दोस्तों उत्तर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। जो दोस्तों आपका क्लोरीन गैस थी, इसको प्रथम विश्व युद्ध के दौरान उपयोग किया गया था। नेक्स्ट क्या है? Dragon is the national symbol of. Dragon किस का राष्ट्रीय प्रतीक है? ये दोस्तों आपका जो चाइना है उसका राष्ट्रीय प्रतीक ड्रैगन है। नेक्स्ट क्या है? National youth day is related to which of the following. राष्ट्रीय युवा दिवस निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ये दोस्तों आपका स्वामी विवेकानंद जी से संबंधित है। और दोस्तों प्रत्येक वर्ष आपका जो है 12 तारीख को, 12 जनवरी को दोस्तों जो है मनाते हैं ये डे।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, in which article of constitution Hindi is considered as the official language. संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी को राजभाषा माना गया है? तो इसका उत्तर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा दोस्तों, आर्टिकल 343 में दोस्तों जो है हिंदी को राजभाषा माना गया है। नेक्स्ट क्या है आपका, which instrument is use to measure atmospheric pressure. वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग करते हैं? तो दोस्तों इसके लिए आपका बैरोमीटर का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट क्या है, which is the world's deepest lake. विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है? तो वो दोस्तों आपकी जो है लेक बैकाल है। बैकाल जो झील है आपकी ये सबसे गहरी झील है दोस्तों। नेक्स्ट क्या है, which is the world's highest continent. विश्व का सबसे ऊंचा महाद्वीप कौन सा है? विश्व का दोस्तों सबसे ऊंचा जो महाद्वीप है वो आपका दोस्तों अंटार्कटिका अंटार्कटिका महाद्वीप है। ऑप्शन ए इसमें सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, which is the world's largest ocean. विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो इसका उत्तर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा दोस्तों, पैसिफिक ओशियन जो है ये लार्जेस्ट ओशियन है। नेक्स्ट क्या है आपका, which of the following countries has introduced direct democracy. निम्नलिखित में से किस देश ने प्रत्यक्ष लोकतंत्र की शुरुआत की है? इसका उत्तर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा दोस्तों, जो आपका स्विट्जरलैंड है इसने जो है डायरेक्ट डेमोक्रेसी की शुरुआत की है। नेक्स्ट क्या है, inflation occurs when aggregate supply is. मुद्रास्फीति तब होती है जब कुल आपूर्ति होती है। इसका उत्तर हो जाएगा आपका लेस देन एग्रीगेट डिमांड, कुल मांग से कम। नेक्स्ट क्या है, which state has the lowest per capita income in India. Bharat में किस राज्य में प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है? तो इसका दोस्तों उत्तर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा उड़ीसा। नेक्स्ट क्या है, the term fourth estate refers to. शब्द चौथा स्टेट एस्टेट का अर्थ है। इसका उत्तर आपका दोस्तों ऑप्शन सी हो जाएगा प्रेस। नेक्स्ट क्या है, SAIL's plant in Karnataka is situated at. SAIL का कर्नाटक में संयंत्र स्थित है। ये दोस्तों आपका जो है जो भद्रावती है वहाँ पर स्थित है। नेक्स्ट क्या है, at which of the following place Rajiv Gandhi died of human bomb explosion. निम्नलिखित में से किस स्थान पर राजीव गांधी की मृत्यु मानव बम विस्फोट से हुई थी? तो इसका उत्तर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा दोस्तों, श्री पेरम्बदूर में हुई थी। नेक्स्ट क्या है, world no tobacco day is observed on which date. विश्व तंबाकू निषेध दिवस किस तारीख को मनाते हैं? ये दोस्तों आपका 31 मई को मनाते हैं। नेक्स्ट क्या है, in In cricket what is the length of pitch between two wickets? Cricket में दो विकेटों के बीच पिच की लंबाई कितनी होती है? तो वो दोस्तों आपका जो है 22 गज होती है, 22 यार्ड होती है। नेक्स्ट क्या है? Which bank changed its name and IFSC code for many of its branches? किस बैंक ने अपनी कई शाखाओं के लिए अपना नाम और आईएफएससी कोड बदल दिया है? इसका उत्तर आपका ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों एसबीआई ने, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। नेक्स्ट क्या है? What is the use of Indian quake app launched by the government, Indian government in nineteen sorry two thousand seventeen? Bharat सरकार द्वारा 2007 में लॉन्च किए गए इंडिया क्वेक ऐप का क्या उपयोग है? तो इसका दोस्तों उपयोग क्या है? For the dissemination of earthquake parameter to the user community in a timely manner for their safety. उपभोग उपभोगकर्ता या उपयोगकर्ता समुदाय को उसकी सुरक्षा के लिए समय पर ढंग से भूकंप मापदंडों के प्रसार के लिए। जी दोस्तों आपका इंडिया क्वेक नाम का ऐप है, ये दोस्तों बेसिकली जो आपका भूकंप वगैरह आता है उसके बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट क्या है? Who is the Euclid? Euclid कौन था? यूक्लिड दोस्तों जो है आपका Greek mathematician, mathematician contributor to the use of deductive principle of logic as the basis of geometry, propounded the geometrical theorems. जो दोस्तों आपके जो है यूक्लिड्स थे, थे यूक्लिड्स जो है ग्रीक गणितज्ञ थे, ज्यामिति के आधार के रूप में तर्क के निगमनात्मक सिद्धांतों के उपयोग में योगदान करता थे, ज्यामितीय प्रमेय को प्रतिपादित किया था इन्होंने। नेक्स्ट क्या है? Who was the first Lok first speaker of Lok Sabha? Lok Sabha के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो वो दोस्तों आपके जो है जी वी मावलंकर जी थे। नेक्स्ट क्या है? What causes filaria? Filaria किसके कारण होता है? तो ये दोस्तों आपका जो है मॉस्क्यूटो के कारण होता है, जो आपके दोस्तों मच्छर होते हैं इनके कारण होता है। नेक्स्ट क्या है? Which of the following personalities is known as the father of economics? निम्नलिखित में से किस व्यक्तित्व को अर्थशास्त्र के पिता के रूप में जानते हैं? तो दोस्तों इस, इसमें जो है जो आपके एडम स्मिथ जी हैं इनको जो है अर्थशास्त्र के फादर के रूप में जानते हैं। नेक्स्ट क्या है? When was Goa Shipyard limited established? Goa shipyard limited की स्थापना कब हुई थी? तो ये दोस्तों आपकी जो है 1957 में हुई थी, उन्नीस सौ सत्तावन में दोस्तों इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्या है? Which of the following is the capital of Ethiopia? Ethiopia की राजधानी दोस्तों कौन सी है? तो वो दोस्तों आपकी आदिस अबाबा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्या है? Mount Etna is the famous volcano which which is located. Mount Etna एक प्रसिद्ध ज्वालामुखी है जो स्थित है, ये दोस्तों आपका इटली में स्थित है। नेक्स्ट क्या है? डी आर डी एल का अर्थ है, डी आर डी एल का दोस्तों अर्थ क्या है? Defence research and development laboratory, रक्षा अनुसंधान एवं विकास प्रयोगशाला। नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपका हो जाएगा, where is the Tungabhadra sanctuary located? Tungabhadra अभयारण्य कहाँ स्थित है? ये दोस्तों आपका जो है कर्नाटका में पड़ता है। नेक्स्ट क्या है आपका? Who was the first Indian chief army chief of Indian army? इसका दोस्तों उत्तर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, जनरल के एम करियप्पा। भारतीय सेना के पहले भारतीय सेना प्रमुख कौन थे? जनरल के एम करियप्पा थे। नेक्स्ट क्या है आपका? Who is the first non Indian to receive the Bharat Ratna? प्रथम भारत रत्न प्राप्त करने वाले गैर भारतीय कौन हैं? तो वो दोस्तों आपके खान अब्दुल गफ्फर खान हैं, जिसे जिनको दोस्तों जो है सीमांत गांधी कहते थे। ये भी दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्या है? The headquarter of Reserve Bank of India is. भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पड़ता है? ये दोस्तों आपका मुंबई में पड़ता है। नेक्स्ट क्या है? What is the state flower of Haryana? Haryana का राजकीय पुष्प क्या है? तो ये दोस्तों आपका जो है कमल है, लोटस जो है स्टेट फ्लावर है हरियाणा का। नेक्स्ट क्या है? When did Mother Teresa win Nobel peace prize? Mother Teresa को नोबेल शांति पुरस्कार कब मिला था? तो दोस्तों इनको जो है 1979 में दिया गया था। नेक्स्ट क्या है? Which Indian state has its maximum area under forest cover? Bharat के किस राज्य का अधिकतम क्षेत्रफल वनाच्छादित है? इसका दोस्तों उत्तर आपका अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। ये दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में आपके आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। और दोस्तों इसमें आपको डाउट हो सकता है मध्य प्रदेश से कि दोस्तों जो मध्य प्रदेश दोस्तों है इसके पास हाईएस्ट एरिया है, सबसे ज़्यादा जो एरिया है जहाँ पर वन है वो आपका मध्य प्रदेश के बाद पर है, पास है दोस्तों। और जो टोटल एरिया है किसी राज्य का उसमें जो सबसे ज़्यादा एरिया पर वन लगे हैं, अधिकतम क्षेत्रफल जो कवर किया है वन को, वो दोस्तों आपका कवर किया है अरुणाचल प्रदेश में। मतलब मैक्सिमम जो एरिया है वो आपका पड़ता है मध्य प्रदेश में, और जो Maximum area under the forest cover है वो आपका पड़ता है अरुणाचल प्रदेश में। दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको आपको याद रखना है और आपको डाउट नहीं करना है इनमें। क्या है next question, which of the following is not the official language of United Nations Organisation. निम्नलिखित में से कौन संयुक्त राष्ट्र संघ की आधिकारिक भाषा नहीं है? तो वो दोस्तों आपकी जो पुर्तगाली भाषा है वो नहीं है। नेक्स्ट क्या है, which country are separated by McMahon line. McMahon रेखा किन दो देशों को अलग करती है? तो ये दोस्तों आपकी भारत चीन को अलग करती है। नेक्स्ट क्या है, which of the following is the water soluble vitamin. निम्नलिखित में से जल में घुलनशील विटामिन कौन सा है? तो वो आपका दोस्तों विटामिन सी है। नेक्स्ट क्या है, who was the first chief justice of Supreme Court of Calcutta. Calcutta में सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो वो दोस्तों आपके जो है एलियाह इम्पे थे। नेक्स्ट क्या है आपका, who was the founder of All India Muslim League. All India Muslim League के संस्थापक कौन थे दोस्तों? तो वो आपके जो है नवाब सलीम उल्लाह खान थे। नेक्स्ट क्या है आपका, the first finance commission was constituted in the year. प्रथम वित्त आयोग का गठन कब हुआ था? तो वो दोस्तों आपका 1951 में, 1951 में हुआ था। नेक्स्ट क्या है, which was the first national news agency of India. Bharat की प्रथम राष्ट्रीय समाचार एजेंसी कौन है? तो वो दोस्तों आपकी जो है एसोसिएटेड प्रेस ऑफ इंडिया है। नेक्स्ट क्या है आपका, Indravati hydro electric project is the multipurpose project of which state. Indravati जल विद्युत परियोजना किस राज्य की बहुउद्देशीय परियोजना है? तो वो दोस्तों आपकी उड़ीसा की जो है बहुउद्देशीय परियोजना है। लास्ट क्वेश्चन क्या है आपका दोस्तों, National Commission for Backward Class was established in. इसका उत्तर आपका दोस्तों ऑप्शन बी हो जाएगा, 1993। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? ये आपकी 1993 में हुई थी। तो दोस्तों ये थे कुछ most important multiple choice questions जो कि हमने इसमें दोस्तों आपके जो जीके वाला पार्ट है और दोस्तों जो आपका सोशल साइंस का पार्ट है उसके 100 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए हैं हमने आप सभी लोगों से। और दोस्तों ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में इनसे काफ़ी क्वेश्चन फंस सकते हैं, तो आप इस वीडियो को पूरी रट लीजिए, याद कर लीजिए और आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। और आप दोस्तों हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से प्रीवियस क्लासेस भी देख सकते हैं। और अगर आपको अपनी तैयारी अच्छे से करनी है तो आप हमारे मॉक टेस्ट परचेज कर सकते हैं। मॉक टेस्ट में आपको 10 फुल लेंथ मॉक टेस्ट मिलेंगे, उनकी पीडीएफ फाइल मिलेगी। उन मॉक टेस्ट से आपके एग्जाम में काफ़ी क्वेश्चन फंस सकते हैं, आपकी प्रैक्टिस अच्छे से हो जाएगी। उसकी लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी है। Thank you so much, God bless you all.